अस्सलाम वालेकुम dear students, admission notice for under graduate degree programs के लिए 2023 और 2024। जो स्टूडेंट फर्स्ट सेमेस्टर में admission लेना चाहता है, बीए करना चाहता है, बीएससी, बीकॉम, बीबीए, बीएससी करना चाहता है, चाहे वो किसी भी यूनिवर्सिटी में जाके admission कर सकता है, वो आराम से कर सकता है। लेकिन उसके लिए जो ये वेबसाइट है J K admission dot S M arth dot A C dot in G O V, so जो ये admission की जो पोर्टल है, यहाँ पर आपको काम करना होगा। काम कैसे करना है, लिखना क्या है और क्या admission के लिए क्या करना है, वो मैं आपको बता दूंगा। लेकिन उससे पहले आप सुनिए कि आप किस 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 कॉलेज और किस किस यूनिवर्सिटी में admission ले सकते हो। सबसे पहले आप बारामूला कॉलेज में भी ले सकते हो, आप इस्लामिक कॉलेज साइंस में ले सकते हो, जी सी डब्ल्यू में ले सकते हो, cluster Srinagar, cluster Jammu, university Kashmir और यूनिवर्सिटी जम्मू। यानी कि इन सात यूनिवर्सिटी, छः यूनिवर्सिटी में या सात यूनिवर्सिटी में किसी भी यूनिवर्सिटी में आप admission ले सकते हो। पहले क्या होता था, डिस्ट्रिक्ट में जो आपका कॉलेज था उसी में आपको admission मिल सकता है, उसके बाहर आपको admission नहीं मिल सकता। लेकिन अब यहाँ पर न्यू रूल है कि आप किसी भी कश्मीर जम्मू के किसी भी कॉलेज में जाके admission कर सकते हो। यहाँ पर रहा सवाल कि आप admission के लिए क्या-क्या करना पड़ेगा, फ़ीस क्या है, कैसे आ जाएगा वो लिस्ट कैसे आ जाएगा, पता कैसे चलेगा, वो मैं आपको आगे बता दूंगा। देखो गाइज, admission के लिए आपको सबसे पहले एक प्रोफाइल क्रिएट करनी होगी, जो कि पहले भी करनी थी। जो स्टूडेंट 2023, 2022 के स्टूडेंट्स थे उनको भी प्रोफाइल क्रिएट करनी थी। लेकिन इस साल जो है वो उल्टा पुलट है। इस साल आपको अच्छे से यहाँ पर C U E T, non C U E T students के लिए क्या करना पड़ेगा वो मैं आपको आगे बता दूंगा। 27 यानी कि आज से ही आपकी लिंक यानी कि जो जेके admission link है वो ओपन होने वाली है 27 जुलाई से, जो आज है। तो यहाँ पर आपको स्टेप टू स्टेप admission के लिए सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करनी पड़ेगी। रजिस्ट्रेशन के लिए आपको वहाँ पर पोर्टल जो है J K admission S M arth dot A C dot in, तो उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन पर, न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद अगर आपको सी यू ई टी तो यस, अगर नहीं है तो नो। उसके बाद आपको अगर सी यू ई टी दिया है तो आपको C U E T application number लिखना पड़ेगा, अगर नहीं तो आपको अपना नाम, अपनी डेट ऑफ बर्थ और अपनी ईमेल और फ़ोन नंबर लिखना पड़ेगा। उसके बाद एसएमएस आ जाएगा, वो आपको ओटीपी देना है। उसके बाद ईमेल आपको आ जाएगी, ईमेल पर अगर आपको करेक्शन है कुछ है तो वो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी ईमेल पर जब आपकी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगी तब। उसके बाद जब रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगी तो फिर आपको सी यू ई टी के लॉगिन करना पड़ेगा, चाहे आपकी सी यू ई टी दिया है उसका जो लॉगिन नंबर है वो देना पड़ेगा, चाहे आपने अपना पासवर्ड अपना जो ईमेल आईडी रखी है वो आपको देनी पड़ेगी। उसके बाद जो पासवर्ड रखा है वो किसी के साथ शेयर नहीं करना है, ये बात आपको ख़ास तौर पर समझना है। उसके बाद जो सी यू ई टी students हैं या नॉन सी यू ई टी students हैं उनको करेक्ट करना पड़ेगा अपना जो मतलब कि नेम है, अगर नेम गलत हो गया तो आपको यूनिवर्सिटी के मार्क्स कार्ड में भी वही नाम आ जाएगा, वही कैटेगरी आ जाएगी, वही सब कुछ। इसलिए मैं चाहता हूँ आप आराम से वो रजिस्ट्रेशन करके देख सकते हो। उसके बाद जब आप ये सार, सारा कुछ कैटेगरी वैटेगरी जो होती है आपको वो देखोगे, वो वहाँ पर जो है वो अप्लाई करके देखोगे, उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप देना पड़ेगा, क्योंकि जब आप रजिस्ट्रेशन करोगे आपको खुद ही खुद समझ आ जाएगा कि मुझे आगे क्या करना होगा, आगे क्या। उसके बाद अगर आपके पास स्पोर्ट्स कैटेगरी है, कोई नेशनल लेवल के सर्टिफिकेट है, कोई स्पोर्ट्स कैटेगरी के सर्टिफिकेट है, वहाँ पर आप जाके admission ले सकते हो। अगर नहीं है तो स्किप कर सकते हो। उसके बाद आपको टेंथ ट्वेल्थ मार्क्स कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी, रोल नंबर जो बोर्ड रोल नंबर है, रजिस्ट्रेशन नंबर है, वो आपको देना पड़ेगा। पासिंग मार्क्स स्ट्रीम क्या है, चाहे JKBOSE से किया है, सी बी एस ई किया, वो आपको देना होगा, ठीक। अगर ऑटोमेटिकली वो दिखा रहा है तो आपको आगे बढ़ना पड़ेगा, जो जो वो वहाँ पर स्टेप्स देगा वहाँ पर रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग, वो आपको आगे आगे उसमें बढ़ना पड़ेगा। अगर आपको दिक्कत आ रही है तो आप मुझे WhatsApp पर भी मैसेज कर सकते हो, इंस्टाग्राम पर भी, या किसी और पोर्टल पर मैं आपको वहाँ पर रिप्लाई दे सकता हूँ। तो उसके बाद देखो स्टूडेंट्स, जो ये है आपकी जो आ, मतलब चांसेस है कि आप किस में करना चाहते हो, B A B S C किस सब्जेक्ट में करना चाहते हो, वहाँ पर आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, बट केयरफुली के साथ सिलेक्ट करना पड़ेगा, फिर आपको वही सब्जेक्ट मिल सकता है। देखो इस साल जो होगी, जो आपका डॉक्यूमेंट जो होगा अपलोड होगा, अपलोड के बाद जब आपका सिलेक्शन लिस्ट आ जाएगा, क्योंकि इस साल ऐसा नहीं है कि जाओ आपको admission मिलेगा, जाओ आपको रोल नंबर मिल जाएगा, नहीं, आपको मेरिट बेस्ड ही admission मिल सकता है। इस साल जो ट्वेल्थ में आपने मार्क्स का मार्क्स हासिल किए हैं उसी के हिसाब से आपको admission मिल सकता है और उसी के हिसाब से आपको कॉलेज में सब्जेक्ट मिल सकता है। उसके बाद अपलोड करने के बाद आपको कॉलेज बुलाया जाएगा और जो आपने वहाँ पर अपलोड किया है कैटेगरी, अगर आपको फेक थी कोई कैटेगरी या फिर कोई प्रॉब्लम थी तो आपको admission कैंसिल भी हो सकता है। उसके बाद आपको प्रेफरेंस देनी पड़ेगी, मुझे किस में करना है किस में नहीं करना है, लेकिन CUET students को प्रेफरेंस देनी है उसी सब्जेक्ट के जिस जिसमें उन्होंने admission के लिए एग्ज़ाम दिया था। अगर उसमें उनको स्कोर अच्छा था तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद नीचे जाएंगे, उसके बाद जो स्टूडेंट्स है वो आराम से दिन में दो तीन बार वो चेक कर सकते हो कि मेरा कुछ गलत मत हो गया वो ये, ठीक। उसके बाद आपको फाइनल सबमिट पर क्लिक करना पड़ेगा। जब आप ये सब कुछ डिटेल दोगे उसके बाद आपको ये देना पड़ेगा। देखो यहाँ पर नोट लिखा है कि मैं आपको ये बता दूंगा, ये आपको आराम से देखना पड़ेगा, ये जो नोट है कैसे आपको admission मिल सकता है। देख इसमें लिखा है कि कैंडिडेट जो है वो सबमिशन जिन्होंने अप्लाई किया है, कन्फर्मेशन सीट, इसका मतलब ये नहीं कि उसको सीट मिल गई। सेकंड थिंग is that कि अगर एक बार उन्होंने कंफर्म किया तो आपको फिर शॉर्ट लिस्ट आ जाएगा, जो राउंड होगा, राउंड वन राउंड टू, उसी के हिसाब से आपको admission मिल सकता है। और उसके बाद आपको फिजिकली आपको कॉलेज में जाना पड़ेगा एच ई आई में, तो वहाँ पर आपको वो क्या करना पड़ेगा, admission के लिए जो है वो डॉक्यूमेंट देने पड़ेंगे। उसके बाद आपको फ़ीस जो है admission के लिए सक्सेसफुल हो जाएगा। ओके, इन्फॉर्मेशन थी आपको, इसलिए मैंने सोचा कि आप किसी भी कॉलेज में admission लेकर जो है वो पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हो। ये इजाज़त भाई को। अल्लाह।